ऐलो नमस्कार साथियो, शुह अगता आप सभी का एकोने लेटेस्ट अपडेट वीडियो के साथ में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं साथियों हम यहां पर आगामी 6 माह में आने वाली राजिस्तान में 10 बड़ी भरतियों के बारे में कौन कौन शी बरतियां आने वा बाहर होंगी, कब तक इनका notification जारी होगा, भरती कब तक आएगी, कुल पद कितने होंगे, परिक्षेन की कब तक होगी, योगे तो इन में क्या है, पाटे क्रम क्या रहेगा, तैयारी कैसे करनी है, A2Z शंपूर जानकर यह आपको इसी वीडियो मिलने वाली है, तो वीडियो क complete watch करना आपको अच्छे से चैनल पर पहली बार आए हैं, तो अपली चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लें, बैल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो को नाटफिकेशन साथ हो, आपको मिलता रहे, अपना एक टेलिग्राम चैनल भी है, को जोंड से जल्द से जल्द साती हो एक टेलिग्राम चैनल लोल्टाप है, जिससे कि आपको आपको सभी परकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले सबसे शाटे का आपको मिलती रहे, तो सबसे पहले तो हम यहां पर बात कर लेते इकांपा, की आने वाले अगले महिनों जो 6 महां आपके लिए होंगे सात्यों गोल्डन साबित होने वाले हैं, गोल्डन चान साब के लिए गौवर्मेंट जोव का पानी का सुने रहा हुसर है, तो ऐसे में यहां पर मैं बात करने वाला हूँ, कि इन में कौन-कौन शी बरतियां CT में होंगी, और कौन-कौन शी बर चल रहे हैं, और जिन अब जयरतियों का यहां पर सपना है, राजस्तान पुलिष का, राजस्तान पुलिष की वर्दी पहनने का, है ना, और LDC बाभू बनने का है, तो वो अब जयरतियों अभी यहां पर 12th लेवल CT का फोरॉम बर दे हैं, क्योंकि आप बिना 12th CT के साथ य जहां से सुनना सबसे पहले आप सातियों, ठीक है, इसके बाद यहां पर आपका यह बिना CT के आने वाली हैं, प्रियोग साला सायक होगी, जेल प्रेरी होगी और इसकुल चपरासी, यह आपके सातियों बिना CT के आने वाली हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, पटवारी के में सात्यों आपको पता है करमचारी चेनबुर के अद्धिक सालोक राजजी की दौरा कापी समय पहले आपको बता दिया गया था कि जो आपकी पटवारी की जो नई बरती आने वाली अब लगबग वो तीन हजार पदों पर आने वाली है और यह बरती आपकी CT इसना तक इस आपकी योग्यत होगे आने कि आपके पास यहाँ पर सात्यों ग्रेशन होना जरूरी है अगर आप ग्रेशन आपके पास है तो यह आप इसके लिए अपलाई करेंगे अने था एपलाई नहीं कर सकते साथ में आपके यहाँ पर CT में 40% मार्क्ष भी होने चाहिए यदि आप 40% मार्क CT को क्वालिफाई कर रहे हैं तो यहाँ आप इसे अपलाई करेंगे अन्यत आप सात्यों इसे अपलाई नहीं कर सकते इसके अलावे यदि में बात करते हैं इसके फॉरूम तिति को लेकर तो नवंबर दिसंबर 2024 में आपके इसके फॉरूम इस्टार्ट हो तब ही आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं अभी यहाँ पर इसमें थोड़ा बताया नहीं है कि इसमें सात्यों पद केतने होंगे तो लगबग अपन मानके चल सकते हैं सात्यों इसमें भी यहाँ पर 2000 के आसपास पद हो सकते हैं और इसका भी प्रोसेस यानि कि लगबग पदों पर गोशना की गई थी, हैना भी जो बजट हुआ इसमें, लेकिन अब इसमें यहां पर साथियों और पद बढ़ा दे गए हैं, और लगबद अब यह बरती आपके 9000 पदों पर होने वाली है, इसके लिए 12 पास होना जरूरी है, साथ में आपको CT 12 वाला पेपर भी य पद की गोशना की थी, हैना, पद की गोशना की थी, रह भी वाग ने 3500 पद बढ़ा कर 9000 का परस्ताव भेजा, तो जल्दी आपके यह बरती आने वाली है, और यहां पर साथियों जल्द मंजूरी की संभावना आपर मिलने वाली है, आप देखो, 3000 पद यानि कि आपके ज तीन नई बटालेन की गोशना कर दी थी, तो मतलब हर एक बटालेन के लिए 1000 कम से कम पद होने चाहिए, तो यहां पर 3000 पद तो आपके बटालेन के होंगे, 4000 पद नए थाने चोकी जो जोड़ गए उनके लिए, और यहां पर 2000 पुलिस कर्मियों की जरूरत है पैटोलिंग के लिए, और इसमें सात्यों लगबग 2-3,000 पद special महिलाओं के लिए भी यहां पर होने वाले हैं, है ना इसी में, तो एक बहुत बड़ी अपडेट सात्यों आपके लिए यहां पर होने वाली है, और पहले का गया था कि इसमें जो RAC, बटालेन वाली वाली वेकेंश होग और यह भरती भी आपकी जल्दी आने वाली है, बहुत बड़ी सात्यों आपके लिए अपडेट है, रास्तान पर इसको लेकर, इसके बाद LDC की में बात करता हूँ, तो जश्ट जो LDC का सात्यों भी अगस्तों में आपका एक्जाम हुआ है, है ना, तो जल्दी नई रेके शाने वाली है और लगबग चार हजार पदों पर LDC की जो नई भरती है, वो यहाँ पर आपको जल्दी देखने को मिलने वाली है, योग्यत आपको पता वो इट टूल्थ लेवल है, सीटी इसनात, सीटी टूल्थ वाल आपका पेपर पास इसमोना जरूरी है, सात्में यह अगे हम इसमें यहाँ पर सात्यों प्रियोग साला सायक के बारे में, तो देखो, पहले सात्यों जो एक लास्ट अभी प्रियोग साला भरती गई थी, लेवाश इसमें यहाँ पर इसमें तीन तरह के पद देखने को मिलेते हैं, विज्ज्ञान वर्ग में, भूगोल, और इसमें यहाँ पर क्या होता है कि अलग से भूगोल और ग्रह विज्ञान वालों को भी इसमें एड कर दिया, और यह भरती आपके ऐसात्यों बिना CTK, यह भरती आपके कैसे है, यह भरती आपके बिना CTK होने वाली है, आपके पास क्या होना चाहिए चाहिए, और 12th पास आ होना जरूरी है, और अगर आप विज्ञान वरक्ष हैं तो विज्ञान प्रयोकसाला साइक के लिए अपलाई करेंगे, अगर आप भूगोल आपके पास है बारवी में, तो आप भूगोल के लिए अपलाई करेंगे, और आपके पास होम साइंस है बारवी में, तो आप गर पद इसमें भी आपके 1000 प्लस पद देखने को मिलेंगे आपके और आप यहां पर देख सकते हैं आलोक राजी के द्वारा जो करमचारी चेनबूर के यहां पर अद्दक्ष मोध्देजी हैं इन्होंने कुछ दिन पहले ट्वीट करके बताया भी था कि जेल प्रहरी प्रयोग तो अब तैयारी में आप यहां पर लग जाएं इसके बाद इसकुल चपनासी यह भरतिवी सात्यों बहुत लंबे समय बाद अभी तक देखने को नहीं मिली है लेकिन जो अपडेट मिल रही है वो यह मिल रहे कि जल्दी इसकी भरतिवी देखने को मिलने वाली है 20,000 पदो हूँ तो सबसे पहले बात करेंगे पातरता वाले अभ्यरतियों के लिए ना कि पातरता वाले अभ्यरतियों का इंतजार कब तक पूरा होगा तो पातरता में आपर सात्यों जैसे कि दो लेवल होगे आपके लेवल वन और लेवल टू लेवल वन में क्या होता है सात्यों य वह कहते हैं दिया होगी. जैसे अभी आप राष्थान प्लिस का आप ने दिया था पहले आपने CT पास करी थी, उसके बाद राष्थान प्लिस का में अग्जाम में आप बैठ इती. इसी प्रकार चाहिए. पहले आपको यह पातरता पास करना होगा. इसके बाद आप थर्ड men's exam में आप बैठ पाऊगे रीट मुख्य परिक्षम आप बैठ पाऊगे तो इसके लिए आपको level 1 के लिए सात्यों BSTC आपके पास होना जरूरी है और BSTC कितने वर्ष का होता है भाईया तो वर्ष का होता है level 2 के लिए आपका सात्यों बीर्ड होना आपके पास जरूरी है level 2 के लिए क्या होना जरूरी है सात्यों आपके पास बीर्ड होना जरूरी है एक तो बीर्ड होती है दो वर्षी है और एक बीर्ड होती है सात्यों चार वर्षी है जिसे हम कहते हैं यह बीर्ड और एक आता है यहाँ पर साथ यो VSCBD यदि आपके पास यह है तो आप Level 2 के लिए apply कर सकते हैं और इसमें यहाँ पर अलग-अलग stream होती है जैसे कि SST वालों के लिए लग होता है Science वालों के लिए लग होता है Math वालों के लिए लग होता है तो इसमें अलग-अलग stream होती है और इसमें criteria आपको पता भी है बई है न category अलग-अलग साथ परसेंट नंबर पच्पन परसेंट नंबर इसमें आपका यह 500 नंबर का paper होता है और इसमें 500 कोश्टन होते है यानि कि एक कोश्टन आपका एक नंबर को होता है और समय इश में जो आपको मिलता है वो 3 hour मिलता है नेगेटिव मार्किंग आपके इश में होती नहीं है ठीक है जो भी यहाई इससे क्वालिफाई कर जाता है वो मेंस एक्जाम में बैठ जाता है अब एक यहाँ पर बार-बार सवाल आ रहा है अब भीरतिओका वैसे एक बर पहले मैं आपको बत जाता हूँ साथ यह पातरथा के बारे में कि इसका जो notification आपका होगा ओ कर तक आएगा नोर्टिफिकेशन इसका जो आपका है कर तक जारी कि जाएगा पातरथा एक्जाम का notification तो पात्वरता एक्जाम का notification सात्यों मैं बात करता हूँ यहाँ पर तो यह आपका सितंबर या अक्टूबर यदि सितंबर में जारी नहीं कर जाता है पात्वरता एक्जाम का notification तो आपका अक्टूबर में जारी कर दे जाएगा और परिक्षा की यदि मैं बात करता हूँ सात तो परिक्षय आपकी होगी साथ और लगबग 2025 में कब होगी भाईया? 2025 में और 2025 में कब भाईया? 2025 यöNe कि फरुवारी के आस पास फरुवारी या मार्च 2025 आप मारच चलो उससे पहले से पहले 2024 में जो first year में अब्यार्थी है क्या वो इसके लिए apply कर सकते हैं हाँ बिलकुल आप साथ उनिश्चिन रहें इसके लिए आप apply कर सकते हैं जो 2024 अब की बार first year में हैं और जिनके अभी first year के exam लगेंगे वो अब्यार्थी भी यहाँ पर इसमें पातरता के लिए paper दे सकते हैं कोई problem नहीं है क्योंकि ये system पहले था 2021 तक जब एक एक exam लगता था तो वहाँ पर सर्थ क्या थी कि आपका जो REIT BSTC की degree आपकी वो जब REIT का result आएगा उससे पहले-पहले आपका second year का result आजाना चाहिए BSTC का लेकिन जब से पातरता एक्जाम किया गया है 2022 से तो वहाँ पर allow कर दिया कि आप इसका paper दे सकते हैं कोई problem नहीं है लेकिन जो आपका men's exam होगा ना REIT मुख्य परिक्षा वहाँ पर जरूरी है कि REIT men's exam का result आने से पहले-पहले आपकी second year हो जानी चाहिए यादि कि अब मान लो अगर बायचान जैसे 2024 वाले अभ्यरती इस exam में बैचते हैं फरवारी वाले exam में फरवारी मार जो भी होगा पातरत exam अगर इसमें याप पर बैचते हैं और जो आगे REIT मुख्य परिक्षा होगी तो वहां तक आपका जो second year होगी जो 2026 में जाकर आपकी जो second year complete होगी ये BSTC अब तक आपका result आजाना चाहिए REIT मुख्य परिक्षा के result से पहले-पहले तो आप निश्चिंत रहें तयारी अभी से आपने start कर दें किसी के back away में नहीं आएं क्योंकि मैं आज गल यूटूब पर देख रहा हूँ बहुत सारे जैसे की बिरमित कर रहे है कि REIT पात तरता के लिए आपका second year होना ज़रूरी है ये है हुए ऐसा कुछ भी नहीं साथ हो system change कर दिया गया है और यहां भी जो मैंने बताया था same process होई रहने वाला है अब बात करते है REIT मुख्य परिक्षा के बारे में तो REIT मुख्य परिक्षा साथ हो 2025 last तक होने की chance है इससे पहले मुझे कोई chance दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे बात करते हैं first grade के लिए तो first grade में सात्यों जैसे कि अभी उपेन अदुजी के और से tweet करके बताया था आज कि जो apply चल रहे थी यहां पर news paper की और से समचार channel की और से कि भाया अभ्यरतना RPC बेज दी गई है यह है वो ऐसा सात्यों कुछ भी नहीं है उपेन अदुजी नहीं इस पश्ट किया है कि अभ्यरतना अभी RPC first grade के नहीं बेजी है और इसके अलावा first grade में जो agriculture विशे है subject है उसके लगबग यहां पर 2000 प्लस पद बता रहे है 2000 प्लस पद बता रहे है इनका कहना है कि इनमें अभी नियम संसदन होने वाला जल्दी 2000 पदो पर यह विज्यप्ति जारी कर दियाएगी बाकि और इनकी कोशिस है कि जल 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 दो और second grade के लिए उनने काया कि अभी 1000 पद बताए जा रहे है फिलाल जो बहुत कम है सात्यों और इनकी कोशिस है कि DPC के मादेम से जल दी जादा से जादा पदो पर second grade भरती का आयोजन करवाया जाए तो अभी फिलाल दूर दूर तक first grade और second grade को लेकर कोई समावना नजर नहीं आ रही बलकि आप अपनी तयारी में सात्यों लगे रहे है regular अगर आप regular तयारी करते तो निश्ची तो आपको शफलता मिलेगी तो ये सात्यों आपके आगा में 6 मा में आने वाली बड़ी बड़तियां थी फिर भी आपका कोई डाउट रहता था आप कमेंट बक्स में सात्यों कमेंट करें आपके सभी सालों का जवब दिये जाएगा आप मिलता है नेक्स्ट अब लेट वीडियो के साथ थेंक्यू